हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है Reshma's tasty food channel में और आज हम बना रहे हैं केसर पिस्ता लस्सी। लस्सी की बहुत सारी रेसिपी मैंने अपलोड की है। अगर आप लस्सी का बिजनेस करना चाहते हो गर्मियों के सीज़न में तो इन फ्लेवर्स को आप ज़रूर ऐड कर सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की केसर पिस्ता लस्सी की रेसिपी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।
अलग अलग फ्लेवर के लस्सी के साथ आप अपना बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हो। गर्मियों के दिनों में लस्सी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो यहाँ पर हमारी एक केशर पिस्ता लस्सी बनके तैयार है। इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। दही कैसे जमाना है इसकी रेसिपी भी मैंने अपलोड की है। दो टेबलस्पून इतने गुनगुने दूध में हमने केसर डाला है। ये दो टेबलस्पून इतने पिस्ते हैं, आप डायरेक्टली पाउडर भी ले सकते हो। इसे हमें हल्का सा पीसना है। अब इसमें मैंने चीनी डाली है तीन टेबलस्पून इतनी और इसे भी हम पीसेंगे। तो ये दूध केसर वाला मैंने इसी में डाला है। केसर का इंसेंस भी डाला है थोड़ा सा। अब इसकी पेस्ट बन गई है। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप इतना ठंडा दूध। दूध डालने के बाद इसमें हम डालेंगे 200 सौ ml इतना गाढ़ा दही। अगर आपका दही बहुत ज़्यादा खट्टा है तो आप चीनी की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो। अब यहाँ पर हम डालेंगे आइस क्यूब। तो चार आइस क्यूब काफ़ी है 200 ml दही के लिए। आइस क्यूब के साथ मिक्सी में मिक्स करने के बाद यहाँ पर हमारी केशर पिस्ता लस्सी बनके तैयार है। Bye bye.